तो SUBSCRIBE करिए हमारे चैनल MD Classes को एंड क्लिक करिए बेल आइकॉन पे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियोस देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का MD Classes की यूट्यूब चैनल में। देखिए दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि RAILWAY का एएलपी का और टेक्नीशियन का पेपर चल रहा है, तो उससे संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं हम सभी के सभी टॉपिक्स आप लोग के लिए कवर कर रहे हैं। तो जितने भी दो दिन में क्वेश्चन पूछेगा, जिस जिस टॉपिक से क्वेश्चन पूछेगा, आपको पता है कि सारे के सारे टॉपिक्स हम लोग लेके आ, आ रहे हैं लगभग लगभग, जिसमें आविष्कार और आविष्कारक की वीडियो आपको मिल गई है, पीएच वैल्यू की वीडियो भी चैनल पे अपलोड हो गई है और कई सारी इंपॉर्टेंट वीडियो चैनल पे अपलोड हो गई हैं। तो अगर आपने अभी तक उन सारी वीडियोज़ को नहीं देखा तो प्लीज़ जाकर उन सारी वीडियोज़ को जरूर देखिए। आपके एग्जाम में आगामी जो आपके एग्जाम होने वाले हैं, जो आगे पेपर होंगे, जिसके पेपर जो है कल है परसों, इस तरीके जिसके पेपर है उनके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होगी। इसके अलावा बता दें आपको, अगर अभी तक आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर करिए। यहाँ आपको RAILWAY ALP से संबंधित सभी जानकारियाँ मिल जाएंगी सिर्फ एक ही प्लेटफॉर्म में। तो अगर अब तक आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया, SUBSCRIBE करिए और बेल आइकॉन पर क्लिक करिए। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो है हमारा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सत्यम गुप्ता और मैं UNACADEMY पर एक एजुकेटर भी हूँ। तो आप UNACADEMY का लर्निंग ऐप डाउनलोड करके वहाँ से मुझे फॉलो करके मेरे सारे कोर्सेज़ को देख सकते हैं, जिसमें आपको कई सारे इंपॉर्टेंट कोर्सेज़ के बारे में जानने को मिलेगा। जैसे कि आपको वहाँ पे पॉलिटी के कोर्सेज मिल जाएंगे, मैथ के कोर्सेज मिल जाएंगे और भी कई सारे एग्जाम के लिए, चाहे वो स्टेट लेवल हो या फिर सेंट्रल लेवल हो, हर एक एग्जाम के लिए आपको कई सारे इंपॉर्टेंट वीडियो मिलेंगे। तो आप UNACADEMY में मुझे फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। धन्यवाद। टेलीग्राम चैनल आपको बता दें, टेलीग्राम पे हमारे लगभग दस हज़ार से ज़्यादा लोग पहले ही जुड़ चुके हैं, जो डेली क्वेश्चंस को प्रोवाइड कराते हैं आप पे, जहाँ वहाँ पे आपके लिए वहाँ पे, ताकि आपके लिए बेहतर तैयारी हो सके। तो टेलीग्राम चैनल पे आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा और भी कई सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें वहाँ आपको सीखने को मिलेंगी। पूरे भारत से कई सारे लोग वहाँ पे ज्वाइन हैं, तो आपको कई सारी नई नई चीज़ें बताएंगे। देखिए, हम लोग इसमें बात करेंगे विटामिन के बारे में, और विटामिन को बात के विटामिन के बारे में बात करेंगे, जो हमारा तरीका है वो एकदम अलग होगा, जो आपको कहीं भी नहीं मिलेगा ये तरीका। इसमें हम लोग ट्रिक के मेथड मेथड से विटामिन को याद करेंगे। क्यों मैंने ट्रिक अपनाया, क्यों मैंने पूरी लॉन्ग मेथड नहीं अपनाई, उसका सिर्फ रीज़न ये था कि पेपर जो है आपका स्टार्ट हो जाएगा कल ही से, और हो सकता है कल से जो पेपर स्टार्ट हो इसी पेपर में आपके लिए विटामिन से कुछ आ जाए। तो आप जब लॉन्ग मेथड याद करोगे तो लॉन्ग मेथड याद करने के लिए लॉन्ग टाइम भी चाहिए, सीधी सी बात है। अगर आप कुछ लंबा चीज़ याद करते हो जो चाहते हो हमेशा के लिए टिका रहे, तो थोड़े से लंबे समय भी चाहिए। लेकिन ट्रिक क्या होता है, आप अभी याद करोगे तो आपके लिए दस दिन बीस दिन तक वो याद रहेगा हमेशा, और आपके लिए ताज़ा भी रहेगा। जब आप उसको रिवाइज करोगे फिर वो बीस पच्चीस दिन याद रहेगा। तो इसीलिए ट्रिक काफ़ी इंपॉर्टेंट था, तो मैंने ट्रिक लिया है और ये आपको मैं ट्रिक प्रोवाइड कराता हूँ। सबसे पहले आते हैं जो विटामिन बी को छोड़ के, क्योंकि आपको पता है विटामिन बी जो है कॉम्प्लेक्स है, यानी उसमें कई सारे विटामिन है, vitamin B one B two करके है। तो बी को छोड़ के बाकी जो विटामिन बचते हैं उनके नाम हम कैसे याद करेंगे, उसकी जो ट्रिक है वो है रथ एक टॉफ़ी।
क्या ट्रिक है? रथ एक टॉफी। ये ट्रिक कैसे बना? ये बना जैसे आपने सुना होगा गदर एक प्रेम कथा, अब ये आपने सुना है कि गदर एक प्रेम कथा, उसी तरीके से है रथ एक टॉफी। अब कैसे है, ए बी सी जो है ये लाइन्स है, A B C D E और के, ये पता आपको छह विटामिन होते हैं इस तरीके से, और बी में कॉम्प्लेक्स होते हैं जो सारे, वो बी वन बी टू करके चलते हैं। तो ए क्या हो गया, रथ एक टॉफी, ये आपको समझ में आ रहा है। ए जो रा है, इसका मतलब ए का जो केमिकल नेम है वो क्या है, रेटिनॉल, क्यों रा नाम है, ठीक है। था, बी का केमिकल नेम क्या है, थायामीन, बी वन का केमिकल नेम क्या है, थायामीन। सी है ए, ए से होता है एस्कॉर्बिक एसिड। डी है का, का मतलब हो गया कैल्सीफेरॉल। ई है टा, टा मतलब हो गया टोकोफेरॉल, देखिए ई आया भी है। के है फा, टॉफी, फी से हो गया फिलिकोनोन, ठीक है। देखिए जो के का नाम है वो बहुत सारा नाम है के का, तो केथनोन भी है, तो नोन अगर आपको लास्ट में दिखेगा किसी भी ऑप्शन में, समझ लीजिए के का ही नाम है। तो ये एक ट्रिक है जो बी विटामिन के सारे जो एलिमेंट है बी वन बी टू उन सबको छोड़ के, ये एक ट्रिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई सारी जगह बेनिफिट भी है। रथ एक टॉफी याद कर लीजिए, A B C D A E K, ठीक है। रथ एक टॉफी, आर से हो जाता है, रा से हो जाएगा आपका रेटिनॉल, था से आपका हो जाएगा थायमिन, ए से हो जाएगा आपका एस्कॉर्बिक एसिड, का से हो जाएगा आपका कैल्सीफेरॉल, टा से हो जाएगा आपका टोकोफेरॉल और फी से हो जाएगा फिलिक्विनोन, ठीक है। ये तो था A B C D E के। अब बी में जो और भी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है उनके बारे में हम कैसे याद करेंगे, ये देखिए। B one, B two, B three, B four नहीं होता, बी फाइव होता, बी सिक्स, फिर बी सेवन, फिर सीधे आ जाता है बी ट्वेल्व। तो बी फोर नहीं होता, बाकी बी सेवन तक होता है, ये याद रखिए, ठीक है। बी फोर नहीं होता है, बाकी बी सेवन तक होता है, ये आपको याद रखना है। तो अब हम इसको कैसे याद करेंगे, उसके लिए आपको मैंने जो ट्रिक बनाई है वो है थोड़ा न्यू पैंट पर बसा। ये थोड़ा सा आपको सुनने में अजीब लगेगा, लेकिन जब आप इसको बोलने की प्रैक्टिस कर लोगे तो कोई भी अजीब नहीं रह जाएगा। थोड़ा न्यू पैंट पर बसा, ऐसे बोल दीजिए जल्दी से कि थोड़ा न्यू पैंट पर बसा भाई, तो हो गया ये चीज़, तो आपका ये भी हो गया। अब थोड़ा मतलब बी वन से हम करेंगे तो थो मतलब हो गया थायमिन, बी टू हो गया रा, रा मतलब हो गया राइबोफ्लेविन, बी थ्री होता है न्यू, न्यू मतलब होता है निकोटोमाइट या फिर आप उसको बोलते हैं नियासिन, दोनों होता है बी थ्री का नाम। फिर बी फोर नहीं होता, मैंने आपको बताया। बी फाइव जो होता है वो पैंट, थोड़ा, थो रा न्यू, पैंट एक में रहेगा तो पैंथोथेनिक अम्ल। ये वैसे भी आपके लिए इजी है क्योंकि बी फाइव है और फाइव के लिए हम लोग पैंट लिखते हैं, ठीक है। फाइव के लिए हम लोग क्या लिखते हैं, पेंट बोले या फिर पैंट बोले, तो फाइव तो आप लिख लोगे पैंटाथेनिक अम्ल। बी सिक्स होता है, बी सिक्स होता है पायरोडॉक्सिन, पैंट पर था तो पर से क्या हो गया पायरोडॉक्सिन। बी सेवन क्या होता है बा, बा से होगा बायोटिन, इंपॉर्टेंट है। और सबसे लास्ट आता है बी ट्वेल्व, ये आपसे पूछा जा सकता है, तो अंतिम में क्या बचा, सा बचा, तो ये होता है साइनोकोबालामिन। और इसमें आपको एक चीज़ अभी मैं आगे बताऊंगा कि इसमें कोबाल्ट भी पाया जाता है, अभी और भी सारी चीज़ें हैं जो आपको मैं आगे बताऊंगा।
तो अभी तक आपको ये सब चीज़ें पता चली होंगी कि मैंने आपको एक जो फॉर्मूला बताया था वो एबीसी का बताया था, उसमें था रथ एक टॉफी। उसी तरीके से ये है जिसमें हम बी के सारे चीज़ों को कैसे याद करेंगे, थोड़ा न्यू पैंट पर बसा, थोड़ा न्यू पैंट पर बसा। सिंपल है, थोड़ा सा प्रैक्टिस करिए बोलने का कि थोड़ा न्यू पैंट पर बसा, तो वो आपके लिए हो जाएंगी चीज़ें। तो B one, B two, B three, B four नहीं होता, B five, B six, B seven के बाद सीधे क्या आता है, बी ट्वेल्व आ जाता है। अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसके बारे में हम आपको बताते हैं कि इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वो हम कैसे करेंगे, उसके बारे में बात करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको पता है विटामिन जो बी और सी हैं वो जल में घुलनशील होते हैं, यानी वाटर सोल्यूबल विटामिन है, और इसको हम लोग याद करते हैं विपिन चंद्र पाल से, ठीक है। बी, सी और पाल से क्या होता है, प्रोटीन। तो प्रोटीन भी क्या है, ये भी विटामिन में, ये भी जो है प्रोटीन भी क्या है, ये पानी में घुलनशील है। तो बिपिन चंद्र पाल आपको पता है कि इन लोग का आपका नाम, इनका आप लोगों ने इनका नाम सुना ही होगा। तो बिपिन चंद्र पाल से हम लोग आ सकते हैं बी से विटामिन बी और सी से विटामिन सी और पी से प्रोटीन। ये तीनों के तीनों क्या होते हैं, जल में घुलनशील होते हैं, ठीक है। विटामिन बी और सी के अलावा बाकी ए डी के ये वसा में घुलनशील होते हैं। अब बी और सी हमने ले लिया, अब हमारे पास ए डी के जो ये बच्चे हैं ये किस में होते हैं, वसा में घुलनशील होते हैं। देखिए क्वेश्चन ये भी आएगा आप में और पक्का क्वेश्चन आएगा कि कौन कौन से जल में घुलनशील होते हैं और कौन कौन से विटामिन ऐसे हैं जो वसा में घुलनशील होते हैं, ठीक है। विटामिन की खोज किसने किया था, ए एफ जी हॉपकिंस ने विटामिन की खोज किया था, परंतु विटामिन नाम किसमें दिया था, सी एम पंक, सॉरी पंक ने इसका विटामिन का नाम दिया था सन 1911 में। तो याद रखिए दोनों क्वेश्चन आ सकते हैं, हो सकता है आपके आंसर आपने क्वेश्चन दिया हो उसमें हॉपकिंस का भी नाम हो और फंके का भी नाम हो, तो आपको देखना क्या है क्वेश्चन में पूछा क्या, विटामिन का नाम किसने दिया या फिर विटामिन की खोज किसने की, ठीक है। दोनों चीज़ें आपको याद होना चाहिए। जो विटामिन है ये ऊतकों में एंजाइम का निर्माण करते हैं। देखिए ऊतक पे एक क्वेश्चन आया था, सेल्स के सारे कलेक्शन को ऊतक, ऊतक हम लोग बोलते हैं। तो जो विटामिन होते हैं ये ऊतक में एंजाइम का निर्माण करते हैं, बिल्कुल इसको अवॉइड मत करिए, सारी चीज़ें जरूर आएंगी। यह एक प्रकार का कार्बनिक यौगिक है, इसमें कोई कैलोरी नहीं होती है, परंतु शरीर के उपापचय में रासायनिक प्रतिक्रियाओं के नियम के लिए काफ़ी ज़्यादा आवश्यक है। अब बताते हैं विटामिन बी जो है कॉम्प्लेक्स समूह में विटामिन बी फाइव और बी सेवन भी होते हैं, ठीक है। बी फाइव मतलब आपने बता, बता दिया कि पेंटोथेनिक और बी सेवन हो गया बायोटीन। मैंने आपको जो ये बताया हुआ ट्रिक वो जरूर याद करिएगा। विटामिन बी जो कॉम्प्लेक्स समूह में बी फाइव और बी सेवन भी होते हैं, मैंने आपको बता दिया। बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है, क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया कि बी ट्वेल्व का जो नाम क्या है, साइनोकोबालामिन। तो कोबाल्ट आ जाता है यहाँ पे, इसीलिए इसमें क्या होता है, कोबाल्ट होता है। नाम में ही उसके क्या है, कोबाल्ट छिपा हुआ है। तो साइनोकोबालामिन ये होता है विटामिन बी ट्वेल्व का नाम। विटामिन का संश्लेषण हमारे शरीर की क्रियाओं कोशिकाओं द्वारा नहीं होता। विटामिन का जो संश्लेषण है वो हमारे शरीर की जो कोशिका होती है उनके द्वारा नहीं होता, और इसकी जो पूर्ति विटामिन युक्त भोजन से होती है। विटामिन डी जो है सूर्य के प्रकाश में उपस्थित पराबैंगनी किरणों द्वारा त्वचा के कोलेस्ट्रॉल द्वारा संश्लेषण होता है, आपको पता ही है, और के हमारा का संश्लेषण हमारे शरीर में होता है।
विटामिन के आंत में उपस्थित कोलोन नामक बैक्टीरिया बनाता है। जो विटामिन के है वो हमारे आंत में उपस्थित एक कोलोन नामक बैक्टीरिया जो विटामिन के बनाता है। तो दोस्तों अभी तक तो हम लोगों ने देखा विटामिन कौन कौन से, उनके नाम क्या है, लेकिन विटामिन से होने वाले जो रोग हैं, विटामिन से कमी से जो होने वाले रोग हैं, उनके कैसे नाम याद करेंगे, ये इंपॉर्टेंट है और ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको एक चीज़ याद रखना कि राज ने बेड पे दूसरे इनाम में सरीन को रख दिया। ठीक है, सिंपल है, कुछ कठिन नहीं है। आप क्या करो, इसको 10 बार प्रैक्टिस करके बोलोगे तो याद हो जाएगा। 10 बार मेरी वीडियो आप लोग देख लो, ईयरफोन लगा लो, आराम से वीडियो देखो, याद हो जाएगा। क्योंकि मैं बोलता ही इतना ज़्यादा हूँ, आपको पता ही है, <laughs> लोगों के कमेंट भी आए इतना ज़्यादा कि मैं बोलता बहुत हूँ। तो बोलता इसलिए हूँ दोस्तों कि ताकि आपको याद हो जाएगा। मैं कम बोलूँगा, धीरे धीरे एक ही एक ही बार में सारी चीज़ें बोल दूँगा तो आपको नहीं याद होगा। थोड़ा जल्दी बोलता हूँ, मुझे भी पता है कि मैं थोड़ा जल्दी बोलता हूँ। अगर मैं जल्दी ना बोलूँ तो वीडियो 20-25 मिनट की हो जाएगी और लंबी हो जाएगी, फिर वीडियो को अपलोड करने में भी दिक्कत आती है। तो राज ने बेड पे दूसरे इनाम में सरीन को रख दिया, ये याद करेंगे। तो A B one B two B five B six B twelve C D A K. तो सबसे पहले हम आपको बता दें जो सिंपल सिंपल है उनके बारे में। आप ट्रिक तो याद कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ट्रिक से आप देख लीजिएगा, यहाँ पे आपको जो pdf मिल जाएगी इसकी टेलीग्राम चैनल पे, तो वहाँ से आप इस ट्रिक को देख सकते हैं और ट्रिक कैसे याद करेंगे आपको मैं बता दूंगा। लेकिन वैसे जान लीजिए कि ए की कमी, ए का नाम क्या होता है, रेटिनॉल होता है। तो उसकी कमी से कौन सा रोग हो गया, रतौंधी भी होता है और जीरोप्थेल्मिया होता है। जीरोप्थेल्मिया क्या होता है? जीरोप्थेल्मिया होता है जब आपकी आंखें जो होती है सूख जाती है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जब वो बाइक पे चलते हैं तो क्या होता है, हवा की वजह से उनकी आंखें सूख जाती हैं, एकदम सूखी सूखी आंखें, एकदम लाल आंखें नजर आती हैं, तो उसको बोलते हैं हम जीरोप्थेल्मिया। विटामिन बी वन की कमी से होता है बेरी बेरी, ठीक है। विटामिन बी वन की कमी से क्या होता है, बेरी बेरी। बी टू की कमी से होता है डर्मेटोसिस, बी टू की कमी से। बी फाइव काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पेलेग्रा बीमारी होता है बी फाइव की वजह से। बी सिक्स और बी ट्वेल्व दोनों की कमी से एनीमिया होता है, तो हमने इसीलिए लिखा दूसरा इनाम, दूसरा मतलब दो बार और इनाम मतलब होता है एनीमिया। विटामिन सी है तो सी से एस्कॉर्बिक एसिड होता है और कमी से रोग कौन होता है, स्कर्वी होता है। तो सी वाले में हमेशा सा जरूर आएगा, एस्कॉर्बिक और स्कर्वी याद रखिएगा। डी से होता है रिकेट्स, जब आप धूप में बहुत सारे बहुत ज़्यादा दिन तक नहीं रहते हैं, देखिए जो बच्चे धूप में ज़्यादा नहीं रहते, इसलिए आपको धूप में भी रहना चाहिए। जैसे लोग कहते हैं धूप में मत जाओ, धूप में मत जाओ, लेकिन एक्चुअली में आपको धूप में जाना चाहिए और सुबह वाली धूप काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होती है, जो आठ बजे से लेकर दस बजे वाली धूप होती है, उसी में आपको कई सारी चीज़ें सीखने को मिलती है, कई सॉरी आपके बॉडी को कई सारी चीज़ें धूप से मिलती हैं। तो ये होता है रिकेट्स विटामिन डी की कमी से। ई की कमी से होता है आपको नपुंसकता, और के जो सबसे इंपॉर्टेंट जो पेपर में आ भी चुका है कि के जो विटामिन है वो रक्त का थक्का देर से बनाता है। सॉरी, ठीक है, अगर कमी आपको हो गई, जैसे क्या होता है जब आपकी कहीं कट जाता है तो आपको खून निकलता है, बस थोड़ी टाइम बाद वहाँ पे थक्का बन जाता है, जिससे खून निकलना बंद हो जाता है। लेकिन जब के की कमी रहेगी आपके शरीर में तो वहाँ का खून क्या होगा, लगातार निकलता रहेगा, जो आपके लिए नुकसानदायक होगा। तो दोस्तों इसमें हमने देखा कि विटामिन की कमी से कौन-कौन से रोग होते हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब थोड़े से डिटेल में कर लेते हैं, जैसे जिन बच्चों को कई सारी डिटेल चाहिए थे कि सर डिटेल और भी हमको प्रोवाइड कर दिए, तो आगे जो वीडियो उनके लिए है, बाकी लोग वीडियो को रोक कर सकते हैं। देखिए जो विटामिन ए है दो फॉर्म में पाया जाता है, पहला होता है रेटिनॉल और दूसरा होता है कैरोटीन। ए आंखों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और विटामिन शरीर के अनेक अंगों जैसे त्वचा हो गया, बाल हो गया, नाखून हो गया, ग्रंथि हो गया, दांत, मसूड़ा, इन सबको हड्डी को समान रूप में बनाए रखने में मदद करता है। इसी कमी अगर हो जाएगी तो आंखों की बीमारियां होती हैं, जैसे आपको रतौंधी हो जाएगा कि आपको शाम में, रात में अंधेरे में नहीं दिखेगा। आँख के सफ़ेद हिस्से में धब्बे आपके पड़ जाएंगे, सिर्फ आपके जो सफ़ेद वाला हिस्सा है ब्लैक वाला छोड़ के वहाँ धब्बे पड़ सकते हैं। यह रक्त कैल्शियम का स्तर बनाए रखने में मदद करती है और हड्डियों को मजबूत करती है। ये विटामिन ए के बारे में बात थी। और विटामिन बी आपको पता है, बी होता है कॉम्प्लेक्स विटामिन है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। कॉम्प्लेक्स विटामिन में क्या क्या चीज़ें हैं कि हमें हमारे शरीर को कोशिकाओं में पाया जाना डी डीएनए को बनाने और उसकी मरम्मत में सहायक करता है। ऐसे कई कॉम्प्लेक्स होते हैं B one, B two, B three, B five, B six, B seven और बी ट्वेल्व। यह बुद्धि, रीढ़ की हड्डी और नसों को तत्वों को बनाने में मदद करता है। तो इसी तरीके से आपको लगभग लगभग सभी विटामिन के बारे में डिटेल में सारे के सारी चीज़ें मिल जाएंगी हमारे pdf फॉर्म में। तो pdf अगर आपको चाहिए तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा, जहाँ जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और डिस्क्रिप्शन में हम डिस्क्रिप्शन में हमारे जितने भी पुराने वीडियो एनालिसिस हो, चाहे जो भी वीडियो हो, उन सबके लिंक भी दिए हैं, आप वहाँ से भी सारी चीज़ों को देख सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करिए, साथ ही साथ शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। Thank you so much watching my videos, thank you so much, please.